तो आज मैं बनाने जा रही हूं वेज पुलाओ या फ्राई राइस आप जो भी इसे कह लो क्योंकि आज को भी पता है कि घर्मी बहुत ज्यादा हो रही है तो हम कभी कभी सोचते हैं कि हम ऐसा क्या बनाए जो हमें किचन से जल्दी छुट्टी भी मिल जाए और जल्दी बन दिया तो इसलिए मैंने यह रेसिपी बनाई है कि आज पुलाओ या वेज फ्राई राइस बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहां पर कढ़ाई गरम कर लेना है कढ़ाई जैसी गरम हो जाती है यहां पर दो बड़े चमस घी डालेंगे घी जैसी गरम हो जाए यहां पर आध इसके बाद मैं यहां पर डाल रही हूं दो हरी इलाइची जो मैंने इसको खोल कर ऐसे डाला है इसके बाद मैं यहां पर डालोंगी लहसून और हरी मिर्ट जो जिसे मैंने अच्छे से चौप करके रखा था अब यहां पर लहसून और हरी मिर्ट थोड़ा हलका सा फ्राई ह जाए जो जाए उसके बाद मैं यहां पे डालूंगे आलू तो यहां पे मैने दो मीडियम सइज के आलू को ऐसे क्यू प्रेंट्ट में कट जाए तो उसके बाद यहां पे डालेंगे प्याज और यहां पर मैंने two medium-side-dos ofakat करके रख था और एक medium-side को मैंने यहां पर करके रखा है तो यहां पर हमिए इसे आलू के साथ ही फ्राइ कर लेंगे तो एब मैं यहां पर डॉल्हेंछ श्वय के साथ ही किसमें पड़ा हुआ था सूर मेरे यह पर easy रखिपला आप मिर्टा इसके तमाटर को चौप कर रखवा तो यहाँ पर हम टमाटर डाल देंगे तब चुप्याता को जलदी गल लेकिन तर नमक गल ताइक तो तो बर बहुत बहुत कर देंगे नहीं तो年前 यहाँ पर हम डालेकर चुप्याई है зão देखें Selow जालासानी से मार्केट विमिल जाती है इसके बाद में याँ पर डाल रही हूँ एक बड़ी चमच लाल मिर्च का पौडर और आदी चोटी चमच हल्दी और इसके बाद एक बड़ी चमच यहां पर मैं डाल जलना पाउडर तो इन सभी मसालों को अच्छे से फ्राइब कर लेना है उसके बाद में यहां पर टाल दूप पनीर एक पनीर में यहां पर पहले से मैंने क्यूब में कट करके रखा वा था अगर आपके पस पनीर यह तो डाले नहीं है तो आप ना डाले पनीर को भी अच्छ चीनी इसके बाद मैं यांपे डालूगे आधी चोटी चमस, नमक चीनी के जगां टोमeitooo कैचप कब 고atta मैं युज कर सकते हैं उसके बाद मैं ćालूए पेस्त और जॉटी चमस आप चाहा तो स助ह चाहाrings मैं भी तो आप देख सकते हैं, दस मिनट के बाद मैं एक बर चक कर लेती हूँ, यहाँ पे चावल बहुत अच्छे से पक चुके हैं, और आप देख सकते हैं यह कितना खिला खिला पलाव बना है, तो इसे मैं एक प्लेट में सर्व कर लेती हूँ, आप देख सकते हैं कितना खिला ख या डिनर में भी बना सकते हैं तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी? प्लीज कमेंट सक्षिन में जरूर बता हैं अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को भी प्रेस करना बिल्कुल भी ना बुले थैंक यू